हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज है थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई और आज के इस वीडियो में हम थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई से बनने वाले करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करने वाले हैं। इसके लिए आप लोग मुझे Telegram पर जरूर फॉलो करें ताकि आप लोग डेली मुझसे जो करंट अफेयर पढ़ते हैं इसका रिवीजन कर सकें। रिवीजन आप कर सकते हैं क्विज फॉर्मेट में, जो कि मैं आप लोगों को डेली प्रोवाइड कराती हूँ और आप लोगों की डिटेल pdf भी Telegram पर शेयर कर देती हूँ। मैंने तीस जुलाई को कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न डिस्कस किए थे? हमने डिस्कस किया था कि अभी हाल ही में जो बाईसवां कॉमनवेल्थ गेम्स शुरू हुआ है, कहाँ शुरू हुआ है? इंग्लैंड के बर्मिंघम में। इसमें उद्घाटन समारोह में ध्वजवाहक रहे हैं पीवी सिंधु और मनप्रीत सिंह। आईसीसी में अभी हाल ही में तीन देशों को एसोसिएट का दर्जा दिया गया है। ये तीन देश है कौन-कौन से? एक तो उज्बेकिस्तान है, दूसरा कंबोडिया है और तीसरा आइवरी कोस्ट हो जाएगा। हाल ही में तीन सौ साल बाद लूलो रोज नाम का जो सबसे बड़ा गुलाबी हीरा मिला है, यह मिला है अफ्रीकी कंट्री अंगोला में। अभी हाल ही में इंग्लैंड में क्रिकेट ग्राउंड का नाम सुनील गावस्कर के नाम पर रखा गया है। सेमीकंडक्टर पॉलिसी लागू करने वाला पहला राज्य गुजरात बना है। इंटरनेशनल टाइगर डे उनतीस जुलाई को मनाया जाता है। और Bharat M S sixty Romeo helicopter ले रहा है अमेरिका से। आईसीसी वनडे टीम रैंकिंग में न्यूजीलैंड टॉप पर है। और अभी हाल ही में असम के ओरंग नेशनल पार्क को इंटरनेशनल रेंजर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इसी के साथ शुरू कर लेते हैं आज का हमारा पहला और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। हाल ही में तंबाकू निरोधी बिल किस देश की संसद में पेश किया गया है? तो अभी हाल ही में न्यूजीलैंड की संसद में ये तंबाकू निरोधी बिल है जो कि ये पारित किया गया है। मतलब कि न्यूजीलैंड ने अपने देश में धूम्रपान को यानी कि स्मोकिंग को समाप्त करने के पर्पज से जो नेक्स्ट जनरेशन आने वाली है इनके लिए तंबाकू की बिक्री पर प्रतिबंध लगाने जैसा काम ये करने जा रहा है। और ये जो कानून है ये अगले साल तक लागू होगा। इस लागू होने वाले कानून के अनुसार न्यूजीलैंड में ऐसे बच्चे जो कि दो हज़ार आठ के बाद पैदा हुए हैं, मतलब कि दो हज़ार आठ के बाद पैदा हुआ कोई भी व्यक्ति अपने जीवन काल में सिगरेट या तंबाकू का जो भी प्रोडक्ट है ये खरीद नहीं पाएगा। ऐसी घोषणा भी हाल ही में न्यूजीलैंड के स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा जारी की गई है, है ना। और इसका समर्थन भी मिला है, मतलब इस तरह का जो बिल लाया गया है न्यूजीलैंड की कैबिनेट में इस पर संसद में बहस भी हुई, लेकिन समर्थन भी इसे मिल गया है। तो इसमें इस दौरान ये भी चर्चा हुई कि धूम्रपान की उम्र बढ़ाने के अलावा सिगरेट में जो निकोटिन की सामग्री है ना, जो इस्तेमाल की जाती है, इसमें कटौती की जाएगी और उन्हें दुकानों और सुपरमार्केट की बजाय केवल विशेष तंबाकू की दुकान में बेचने का अनुमति है जो कि ये प्रोवाइड कराया जाएगा। और इस बिल के पास हो जाने के बाद सरकार को ये उम्मीद है कि इस कंट्री से यानी कि दो हज़ार पच्चीस तक न्यूजीलैंड से पाँच प्रतिशत से भी कम आबादी है जो ये स्मोकिंग करेगी। और मलेशिया भी क्या है कि दो हज़ार सात के बाद पैदा हुए सभी लोगों के लिए धूम्रपान और ई सिगरेट सहित जितने भी तंबाकू प्रोडक्ट है इस पर प्रतिबंध लगाने का विचार कर रहा है, ठीक है, क्योंकि स्मोकिंग के कारण या सिगरेट के कारण ज्यादा इस्तेमाल से लोगों की जान भी जाती है, कैंसर भी हो जाता है। इसी से भी आप रिलेट कर सको तो कनाडा जो है रिसेंटली दुनिया की ऐसी पहली कंट्री बना था जिसने कि हर सिगरेट पर चेतावनी जारी की थी, और हर सिगरेट पर चेतावनी जारी करने वाला दुनिया का पहला देश ये कनाडा बना था। क्योंकि अभी आप लोग यदि सिगरेट खरीदते होगे, खरीदते नहीं भी होगे भाई, तो आप लोगों ने देखा होगा कि पैकेट में चेतावनी लिखी रहती है, तो पैकेट में रहती कि पूरा पैकेट व्यक्ति खरीदेगा तब चेतावनी पड़ेगा। केवल एक एक सिगरेट पर ऐसा नहीं होता था, लेकिन अब हर सिगरेट पर कनाडा में यदि एक सिगरेट भी खरीदी जाती है तो उस पर चेतावनी लिखी होगी। पहले हम न्यूजीलैंड के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। ये देखो इंडिया के नक्शे में ना, यहाँ श्रीलंका, इधर मालदीव, इधर आओगे तो थाईलैंड, फिर यहाँ से सबसे बड़ा द्वीप समूह इंडोनेशिया, इसके बाद ऑस्ट्रेलिया और इसके बाद छोटी सी कंट्री है न्यूजीलैंड। यहाँ यदि आप आए, मतलब मैप में आए, न्यूजीलैंड की कैपिटल हो जाएगी वेलिंगटन, करेंसी इसकी डॉलर हो जाएगी। प्राइम मिनिस्टर यहाँ की दोबारा से कौन बनी थी? जेसिका अर्डन। और न्यूजीलैंड कैबिनेट में शामिल जो पहली भारतीय प्रियंका राधा कृष्णन बनाई गई थी। कल ही तो मैंने आप लोगों को बताया था कि आईसीसी वनडे टीम रैंकिंग में जो कंट्री टॉप पर है ये न्यूजीलैंड ही हो जाएगी। पिछले ही साल इसने घोषणा की थी कि लकड़ी से बना पहला सैटेलाइट है जो कि ये लॉन्च करेगा। अब यहाँ बिल की बात की जा रही है तो चलो और ऑप्शन को हम रिलेट कर लेते हैं। कनाडा के बारे में ये तो मैंने बता ही दिया है। एक गन कंट्रोल विधेयक, एक गन कंट्रोल बिल कहाँ लाया गया? आ, अमेरिका में लाया गया, जिसके कारण चर्चे में था। एक और बिल जो कि काफी ज्यादा विवादों में था, अबॉर्शन बिल। अपने मन से अबॉर्शन नहीं कराया जा सकेगा, ऐसा कुछ ये बिल था, अमेरिका में लाया गया। जबकि जापान में अभी एक ऐसा बिल लाया गया कि ऑनलाइन यदि किसी को किसी व्यक्ति ने कुछ कह दिया, क्योंकि ऐसा केस देखने को मिला था कि किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर किसी व्यक्ति की काफी ज्यादा निंदा की गई, कुछ ऐसे शब्दों का इस्तेमाल किया गया जिसके बाद उस व्यक्ति ने सुसाइड कर लिया था। तो जापान में ऐसा बिल लाया गया है कि यदि ऐसा कोई काम करता है, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के जरिए किसी को प्रताड़ित करने का काम करता है, तो उसे जेल तक की सजा हो सकती है। अगला प्रश्न है, हाल ही में भारतीय नौसेना को पहला स्वदेश निर्मित वाहन पोत मिल गया है, इसका नाम क्या है? तो आईएनएस विक्रांत, आईएनएस विक्रांत 28 ये भारत में बनाया गया अब तक का सबसे बड़ा युद्ध पोत है, जिसे 20,000 करोड़ की लागत से बनाया गया है। कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड ने इसे इंडियन नेवी को सौंपा है। दो सौ बासठ मीटर लंबा है, बासठ मीटर चौड़ा है और इसमें से तीन लड़ाकू विमान और हेलीकॉप्टर ये ले जाने की इसकी कैपेसिटी है। तो अभी इसमें शामिल हो चुका है इंडियन नेवी में। इंडियन नेवी डे 4 दिसंबर को मनाया जाता है। तीनों सेनाओं का मुख्यालय नई दिल्ली में है। नौसेना प्रमुख आर हरि कुमार ये हो जाएंगे। इसके अलावा इंडियन नेवी से रिलेटेड अदर फैक्ट यदि आप डिस्कस करोगे तो INS Dhruv India's first long range nuclear missile tracking ship है। ये कैसा शिप है? मिसाइल ट्रैकिंग शिप है।
आईएनएस वगशीर। तो प्रोजेक्ट 75 के तहत भारत में, यहाँ मैं अलग से लिख देती हूँ, प्रोजेक्ट 75 के तहत इंडियन नेवी में जो पांच स्कॉर्पियन पनडुब्बी शामिल होनी है, माफ कीजिएगा छह, छह पनडुब्बियां शामिल होनी है, जिसमें कि कलवरी है, करंज है, खंडेरी है, तीन ये हो गई। इसके बाद चौथी शामिल हुई थी वेला, पांचवी शामिल हुई वागीर और अब छठवीं शामिल हो चुकी है वगसीर। तो ये छठवां वही स्कॉर्पियन पनडुब्बी है। आईएनएस वलसूरा को यदि आप रिलेट करोगे, आईएनएस वलसूरा क्यों चर्चे में था? क्योंकि अभी हाल ही में इसे प्रेसिडेंट कलर्स अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हाल ही में आयोजित वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2022 में पदक तालिका में भारत किस स्थान पर है? पहले तो आप ये याद रख लो कि इसका जो आयोजन है ये कहाँ किया गया था? अमेरिका में किया गया था, जिसमें कि जो भारत है ये 33वें स्थान पर रहा है। 18वां संस्करण था, अमेरिका के यूजीन और ओरेगोन में आयोजित किया गया। अमेरिका ने सबसे ज्यादा मेडल जीते हैं, 13 गोल्ड, 9 सिल्वर और 11 ब्रॉन्ज। इथोपिया दूसरे स्थान पर रहा और इसमें भारत ने केवल सिल्वर मेडल जीता। किसने दिलाया था? नीरज चोपड़ा ने। और फिर भारत इसमें 33वें स्थान पर रहा है। भारत किसमें 48वें स्थान पर था? तो यहाँ लिख देती हूँ मैं समर ओलंपिक, समर नहीं लिखती, यहाँ टोक्यो ओलंपिक लिख देती हूँ। टोक्यो ओलंपिक में भारत जो है 48वें स्थान पर था, 7 मेडल के साथ। टॉप पर तो यूएसए था। पैरालंपिक में इसी टोक्यो में जो पैरालंपिक हुआ इसमें भारत पैरालंपिक में 19 मेडल जीते थे ना भारत ने, और 19 मेडल के साथ 24वें स्थान पर था। तो यहाँ 24 होना चाहिए, मैं पीडीएफ, पीडीएफ में से मॉडिफाई कर दूंगी। 10वें स्थान पर किसमें था भारत? तो ये स्पोर्ट्स से रिलेटेड तो नहीं है, लेकिन एक इंडेक्स ही है साइबर सिक्योरिटी को लेकर के। तो साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स में टॉप पर रहा था अमेरिका, भारत को मिला 10वां स्थान। किस देश के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की को sir Winston Churchill leadership award से सम्मानित किया गया? तो यूके के द्वारा यूक्रेन के जो प्रेसिडेंट है व्लादिमीर जेलेंस्की, इन्हें सम्मानित किया गया है विंस्टन चर्चिल अवार्ड से। तो विंस्टन चर्चिल जो कि यूके के पूर्व प्राइम मिनिस्टर थे, इन्हीं के सम्मान में, मतलब कि इनके पदचिन्हों पर कार्य करते हुए कोई भी व्यक्ति यदि कोई असाधारण कार्य करता है तो उन्हें इस प्रतिष्ठित अवार्ड से सम्मानित किया जाता है। 2006 से ये अवार्ड दिया जा रहा है। यूक्रेन की राजधानी कीव है और कीव से थोड़ी दूर पर स्थित एक शहर है बूचा। बूचा नरसंहार आप लोगों को याद होगा, जहां 400 से 500 डेड बॉडी मिली थी। इसका पूरा पूरा इल्जाम यूक्रेन ने किस पर लगाया था? रशिया के ऊपर लगाया था। जापान के पूर्व प्राइम मिनिस्टर शिंजो अबे का भी हाल ही में गोली मार करके हत्या कर दी गई, जिसके बाद इन्हें मरणोपरांत जापान के हाईएस्ट सिविलियन ऑनर से सम्मानित किया गया। जो बाइडन अमेरिका के प्रेसिडेंट हैं।
ये ये टाइम मैगजीन के द्वारा इन्हें पर्सन ऑफ द ईयर 2020 इन्हें और कमला हैरिस इन्हें चुना गया, जबकि पर्सन ऑफ द ईयर 2021 तो एलन मस्क है। फ्रांस के जो प्रेसिडेंट है इमैनुअल मैक्रॉन, इन्हें यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा, मतलब कि इमैनुअल मैक्रॉन और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, इन दोनों को ही young champion of the earth से सम्मानित किया गया, young champion of the earth award से। किस लिए? इंटरनेशनल सोलर अलायंस के पहल के लिए। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस फार्मूला वन रेसर ने फार्मूला वन से संन्यास की घोषणा कर दी है? तो अभी हाल ही में जो सेबेस्टियन वेटन है, जो कि जर्मनी से बिलोंग करते हैं और ये किस आ, कार के ड्राइवर मर्सिडीज के, तो इन्होंने अभी हाल ही में फार्मूला वन रेसिंग से संन्यास ले लिया है। आ, इन्होंने 53 ग्रैंड प्रिक्स अपने नाम करी है। एक चीज मैं आपको बता दूं, फार्मूला वन रेस वैसे हर कंट्री में आयोजित नहीं होती, दुनिया की सबसे बड़ी रेसिंग प्रतियोगिता है। ऐसे ही ड्राइवर इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं जिनके पास सुपर लाइसेंस होता है। भारत में केवल एक ही बार इसका आयोजन हुआ था 2010 में, ठीक है। तो सेबेस्टियन वेटन का करियर 2007 से चल रहा था, अभी इन्होंने संन्यास ले लिया है। वॉल्टरी बोटास की यदि मैं बात करूं, ये फिनलैंड से बिलोंग करते हैं और ये किस कार के ड्राइवर हैं? ये फर्रारी के ड्राइवर हो जाएंगे। लुइस हैमिल्टन इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं और ये ये भी मर्सिडीज के ड्राइवर हो जाएंगे। और यदि मैं बात करूं मैक्स वर्स्टापन की, तो ये डच बेल्जियम से बिलोंग करते हैं और ये किस कार के ड्राइवर हैं? ये रेड बुल के ड्राइवर हो जाएंगे। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, फेस्टिवल से रिलेटेड है, हरेली फेस्टिवल कहाँ मनाया गया? तो ये छत्तीसगढ़ में मनाया जाने वाला एक प्रमुख कृषि का त्योहार है। तो इसमें बस इतना याद रखना, वन लाइनर फॉर्मेट में ये कृषि से संबंधित या फसलों से रिलेटेड त्योहार है। वैसे हरियाली बोलते हैं हम, लेकिन छत्तीसगढ़ी भाषा में इसे हरेली बोला जाता है। और यहाँ खेती किसानों किसानी में उपयोग होने वाले जो औजार हैं और इसके अलावा हल, बैल, इन सभी की पूजा की जाती है। छत्तीसगढ़ की यदि मैं बात करूँ ना, तो इसकी राजधानी हो जाएगी रायपुर। मुख्यमंत्री यहाँ के भूपेश बघेल हो जाएंगे। अनुसुईया उइके यहाँ की राज्यपाल हो जाएंगी। अचानक मार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, कांगेर घाटी और अचानक मार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बता दिया। इसके अलावा गुरु घासीदास नेशनल पार्क, ये सभी कहाँ हैं? छत्तीसगढ़ में हो जाएंगे। इसके अलावा यदि आप रिलेट करोगे तो लेमारू हाथी अभ्यारण्य जो कि चर्चा में था लास्ट ईयर, ये भी छत्तीसगढ़ में ही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ विशालतम कोयले के भंडार पाए जाने की संभावना व्यक्त की गई थी। अकॉर्डिंग टू कोयला मंत्रालय, भारत में सबसे ज्यादा कोयले का भंडार ये छत्तीसगढ़ में ही बताया गया है। तेलंगाना में एक फूलों का त्योहार है जिसका नाम है बतकुम्मा फेस्टिवल और माँ काली का एक फेस्टिवल बोनालू फेस्टिवल हाल ही के दिनों में सेलिब्रेट किया गया है। तमिलनाडु में एक तो पोंगल फेस्टिवल आप रिलेट कर सकते हो, दूसरा फेस्टिवल यहाँ रिलेट किया जा सकता है जल्लीकट्टू फेस्टिवल।
जम्मू कश्मीर में एक हेरत फेस्टिवल मनाया गया। एक चीज आप लोगों को थोड़ा सा दिमाग पर जोर देना है, आपको ये बताना है कि 12 साल बाद जम्मू कश्मीर में एक फेस्टिवल मनाया गया है। याद आए तो बताइए कमेंट बॉक्स में, थोड़ा सा दिमाग में जोर दीजिए या गूगल कीजिए, ऐसा कौन सा फेस्टिवल है जो कि 12 साल बाद यहाँ मनाया गया है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य ने फैमिली डॉक्टर प्रोजेक्ट लॉन्च किया है? तो आंध्र प्रदेश के द्वारा भी हाल ही में फैमिली डॉक्टर प्रोजेक्ट है जो कि लॉन्च किया गया है। तो यहाँ आंध्र प्रदेश के वार्ड और ग्राम सचिवालय के लोगों को जितने भी हेल्थ आवश्यकताएं हैं, जरूरतें हैं, इनकी देखभाल के लिए पीएचसी में एक डॉक्टर को उपलब्ध कराया जाएगा। एक मेडिकल में रहेगा, एक फील्ड में उपलब्ध कराया जाएगा, ताकि यहाँ जो हेल्थ स्ट्रक्चर है ये मजबूत बन सके। आंध्र प्रदेश की एक ही राजधानी आप लोगों को याद रखनी है, अमरावती। अमरावती में भारत का 25वां हाई कोर्ट है। जगन मोहन रेड्डी यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, जिन्हें Skoch chief minister of the year award से सम्मानित किया जा चुका है। विश्वभूषण हरिचंदन यहाँ के राज्यपाल हो जाएंगे। जो आंध्र प्रदेश है ना, ये फिर से फलों के उत्पादन में टॉप पर आ गया है। कुछ अन्य योजनाएं, अन्य ऑप्शन से हम रिलेट कर सकते हैं, जैसे कि राइट टू हेल्थ बिल लाने वाला भारत का पहला राज्य ये कौन सा हो जाएगा? राजस्थान। हेल्थ के लिए इसने भी तो अपनी सबसे बड़ी स्वास्थ्य योजना चिरंजीवी स्वास्थ्य योजना शुरू करी है। कल मैंने आप लोगों को सेमीकंडक्टर के बारे में बताया था कि सेमीकंडक्टर पॉलिसी लागू करने वाला जो पहला राज्य है गुजरात बना है। और तमिलनाडु से आप ये रिलेट कर सकते हो, स्कूलों में, सरकारी स्कूलों में फ्री में नाश्ता देने वाला पहला राज्य तमिलनाडु है। मिड डे मील ये तो मिलता ही था खाना, लेकिन अब नाश्ता भी मिलेगा तमिलनाडु तमिलनाडु के सरकारी स्कूलों में। अगला प्रश्न है, अभी हाल ही में किस भारतीय महिला क्रिकेटर ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास ली जुलाई में? वैसे पहले तो मिताली राज ले चुकी हैं, लेकिन अभी जुलाई में रिसेंटली जो करुणा जैन है, इन्होंने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास ले लिया है। ठीक है, इनका करियर क्या था, कितने कितने मैच खेले, ये तो एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। और 2004 में इन्होंने डेब्यू किया, मोर देन सेवनटीन ईयर इनका करियर था और अब इन्होंने संन्यास ले लिया है। झूलन गोस्वामी को आप नादिया एक्सप्रेस के नाम से जानते हैं। स्मृति मंधाना आईसीसी के द्वारा सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर चुना गया और छह वर्ल्ड कप में पार्टिसिपेट करने वाली मिताली राज ने संन्यास ले लिया है। अगला प्रश्न है, अपने मूल कंपनी के विलय के बाद अब कौन सा बैंक दुनिया के टॉप टेन बैंक टॉप टेन सबसे मूल्यवान बैंकों में शामिल होगा? तो इसमें से जो एच डी एफ सी बैंक है ये अपनी मूल कंपनी के साथ विलय होने जा रहा है। तो H D F C bank और एच डी एफ सी का जो संयुक्त बाजार पूंजीकरण है ये 160 अरब डॉलर ये पहुंचने जा रहा है। तो इसका विलय के साथ अब ये टॉप टेन वैल्यूएबल बैंकों में शामिल होने जा रहा है। हाउसिंग डेवलपमेंट फाइनेंस कॉरपोरेशन इसकी फुल फॉर्म बनती है। उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी स्थापना हुई और हेडक्वार्टर इसका हो जाएगा मुंबई महाराष्ट्र में। अतनु चक्रवर्ती इसके चेयरमैन हैं और शशिधर जगदीशन सीईओ हो जाएंगे। कोटक महिंद्रा बैंक ये नो योर कस्टमर यानी कि ऑनलाइन केवाईसी की फैसिलिटी प्रोवाइड कराने वाला पहला बैंक है।
कार्डलेस नगद निकासी की सुविधा प्रोवाइड कराने वाला पहला बैंक आईसीआईसीआई बैंक है। सबसे बड़ा कमर्शियल बैंक एसबीआई है, जिसने अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर के डल लेक में अपना फ्लोटिंग एटीएम ओपन किया है। वैसे इसका पहला फ्लोटिंग एटीएम 2004 में केरल के कोच्चि में ओपन हो चुका है। अब लास्ट का ये जो क्वेश्चन है ना, इसे आप करंट के पॉइंट ऑफ व्यू से भले ना देखें, लेकिन स्टैटिक के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें। आप माने ना माने यूपीएससी में भी नेशनल पार्क से रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं। कुछ डिफिकल्ट नेशनल पार्क्स इधर लिख दिए जाएंगे और इनसे रिलेटेड कुछ राज्यों के नाम और मैच करने के लिए दिया जाता है, है ना। आप लोगों ने प्रीवियस ईयर के कोई पेपर अटेम्प्ट किए होंगे तो देखा होगा। तो तडोबा टाइगर रिजर्व जो कि चर्चे में था, क्योंकि इसने भी हाल ही में 29 जुलाई को जो वर्ल्ड टाइगर डे मनाया गया ना, इसकी मेजबानी की है। पूछा जा रहा है किस राज्य में स्थित है, तो ये स्थित है महाराष्ट्र में, ठीक है। इससे ज्यादा इसमें आप लोगों को कुछ भी याद रखने की जरूरत नहीं है। महाराष्ट्र की राजधानी जो हो जाएगी ये हो जाएगी मुंबई। एकनाथ शिंदे अभी हाल ही में यहाँ के मुख्यमंत्री बनाए गए हैं और भगत सिंह कोश्यारी तो राज्यपाल हैं ही। मुंबई को यदि आप रिलेट करोगे ना तो ये हर साल टू एम एम की दर से पानी में समा रहा है, ऐसा किसने कहा है? आईआईटी बॉम्बे के रिसर्चर्स के द्वारा ये रिपोर्ट बताई गई है। और इसके अलावा चलो आज ये स्टैटिक प्रश्न है तो कुछ स्टैटिक में ही हम इम्पोर्टेंट नेशनल पार्क को रिलेट कर लेते हैं। असम में वैसे सात मैंने आप लोगों को याद करवाए हैं, जिसमें कि सातवां दिहंग पटकाई बना था और ओरंग भी मैंने बताया है क्योंकि इसे भी हाल ही में इंटरनेशनल रेंजर अवार्ड मिला है। और इसके अलावा दिहंग पटकाई हो गया, रायमोना, काजीरंगा जो कि एक सिंग वाले गेंडे के लिए फेमस है, ये असम में स्थित है। फिर राजस्थान से रिलेट करोगे तो सरिस्का हो गया, केवलादेव हो गया, रणथंभौर हो गया। गुजरात से यदि रिलेट करोगे तो गिर हो गया, गिर वंसदा, ब्लैक बक मरीन। महाराष्ट्र का यदि आप रिलेट करोगे तडोबा तो हो गया, तडोबा के अलावा एक चंदौली नेशनल पार्क आप रिलेट कर सकते हो। चंदौली के अलावा Sanjay Gandhi national park relate किया जा सकता है। सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश में है ना, अब मध्य प्रदेश में यदि रिलेट करोगे तो पेंच, पन्ना, माधव, सतपुड़ा, फाजिल, कान्हा, बांधवगढ़, है ना, ये सभी रिलेट किए जा सकते हैं। मैंने कल आप लोगों से पूछा था इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन परियोजना से जो रशिया 2024 तक हट जाएगा। आज का सवाल है ई अमृत ऐप किसने लॉन्च किया है? इसरो, डीआरडीओ, आईएमडी या नीति आयोग ने? आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you so much.